दोस्तों, Technical Badsha चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे, आपको बताएंगे FLIPKART account कैसे बनाते हैं, कैसे ऑर्डर करते हैं, payment कैसे करते हैं, ऑर्डर को CANCEL कैसे करते हैं, वही इस वीडियो में आपसे बात करेंगे और आपको बताएंगे। तो चलिए बिना वेस्ट टाइम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप हमारे चैनल पर नई विजिटर हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके Technical Badsha चैनल के फैमिली मेम्बर बनिए। दोस्तों, FLIPKART account कैसे बनाते हैं, ऑर्डर कैसे करते हैं, payment कैसे करते हैं और ऑर्डर को CANCEL कैसे करते हैं, ये सब आपको आता है तो आप इस वीडियो को close कर सकते हो। ये वीडियो उन भाइयों के लिए जिन्हें अकाउंट बनाना नहीं आता, ऑर्डर करना नहीं आता, ऑर्डर CANCEL करना नहीं आता, payment करना नहीं आता, उन भाइयों के लिए। सबसे पहले तो आप FLIPKART ऐप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आपको मेल और मोबाइल नंबर वगैरह टाइप करना है। जैसा कि मैं अकाउंट पहले से बना चुका हूं तो मैं सिर्फ और सिर्फ यहां पर मोबाइल नंबर टाइप करूंगा, रजिस्टर मोबाइल नंबर। यहां पर मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद ओटीपी आएगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद सेंड ओटीपी करूँगा, ओटीपी आएगा, ये ऑटोमेटिक ले लेगा, वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको आएगा सामने, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। यहाँ पर साइड में ऑप्शन दिया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हो पेंसिल का निशान है, उस पर क्लिक करना है। आपको अपना पूरा नाम वगैरह डालना है वहाँ पर। जैसा कि आप नीचे देख सकते हो मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक आ गया है। ईमेल एड्रेस आपका अपडेट नहीं है तो आप अपडेट कर लीजिए। अगर आपको पासवर्ड वगैरह चेंज करना है तो आप यहाँ से पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हो बआसानी। तो चलिए बैक चलते हैं। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो एड्रेस का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है। आपको अपना पूरा एड्रेस टाइप करना है। याद रखें, एड्रेस टाइप करते समय आपको पिन कोड वगैरह डालना ज़रूरी है। यही नहीं, आपके करीब में अगर कोई प्लेस है, जैसे मान लीजिए कोई मस्जिद है, मंदिर है, या फिर कोई मेन चौक है, या फिर कोई मेन टावर है, तो उसका एड्रेस डालना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आपका पार्सल जो आएगा बआसानी आपको मिल जाएगा। मोबाइल नंबर वही डालिए जो आपका चालू है, यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद हम आपको लेके चलते हैं होम पर। होम पर जाने के बाद हम आपको ऑर्डर करना सिखाएंगे, ऑर्डर को CANCEL करना सिखाएंगे और payment करना सिखाएंगे। तो चलिए, यहाँ ऊपर एरो का निशान है, एरो के निशान पर हम क्लिक करके होम पर जाते हैं।
हम होम पर आ गए। यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हो offer zone, mobile, fashion, electronics वगैरह दिया हुआ है। आप यहाँ से क्लिक करके चेक कर सकते हो अगर आपको कुछ लेना है। यहाँ जैसा कि देख सकते हो आपको कुछ आ नहीं रहा है। जैसे आपको मान लीजिए पोको एफ वन परचेज़ करना है तो आप ऊपर सर्च में ऑप्शन में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आप पोको एफ वन लिखिए। लिखने के बाद आप जैसा कि देख सकते हो पोको एफ वन आ गया है। मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर अलग-अलग प्राइस दी हुई है। अगर आपको प्राइस चेक करना है तो प्राइस चेक करके आपको जो सस्ती प्राइस लगती है उस पर आप क्लिक करके ऑर्डर कर सकते हो। मैं पहला वाला ऑप्शन ले लेता हूँ। यहाँ पर सीधा ऑप्शन है, आप देख सकते हो यहाँ पर ऑफ़र मिलेगा five percent unlimited cashback Flip Axis credit card. ये नया एक्सिस का और FLIPKART का क्रेडिट कार्ड है। आपको इसकी भी वीडियो जल्द से जल्द मिल जाएगी हमारे चैनल पर। यहाँ पर अलग-अलग ऑफ़र मिल जाएगा, आप यहाँ चेक कर सकते हो। आपके पास अगर एक्सिस बैंक बस क्रेडिट कार्ड है तो फाइव परसेंट ऑफ मिलेगा वगैरह वगैरह, एक्सचेंज ऑफ़र वगैरह मिल जाएंगे। आपको ई एम आई ऑप्शन भी मिल जाएगा FLIPKART एक्सिस क्रेडिट कार्ड से। तो चलते हैं नीचे। ये अगर आपको इसमें से कोई ऑप्शन चूज़ करना है तो आप नीचे चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको एक्सचेंज ऑफ़र भी मिल जाएगा। यहाँ से आप जो है एड्रेस देख सकते हो, एड्रेस चेंज वगैरह कर सकते हो। चार से पाँच दिन डिलीवरी दे रहा है। अगर आपका करीब में होगा तो दो दिन तीन दिन में डिलीवर हो जाएगा आपका पार्सल। यहाँ पर जैसा कि ई एम आई ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर चेक कर लेते हैं। अगर आपके पास बजाज फिनसर्व कार्ड वगैरह है, ये हर एक पे नहीं देता है बजाज फिनसर्व कार्ड का। इस पे फ्लिप एक्सिस क्रेडिट कार्ड का सिर्फ और सिर्फ दिया हुआ है। किसी पर देता है Flipkart Axis credit card, Bajaj Finserv card, Yes bank credit card और S B I credit, H D F C credit card वगैरह, अमेरिकन एक्सप्रेस वगैरह देता है। आपके पास अगर कोई भी कार्ड है तो आप इंस्टॉलमेंट पे भी परचेस कर सकते हो और टर्म्स कंडीशन नीचे पढ़ सकते हो। अब इसे CANCEL करते हैं हम। CANCEL करने के बाद आते हैं मेन पेज पर, ऑर्डर पर जाते हैं। जैसा कि नीचे देख सकते हो आप, बाय नाउ का ऑप्शन दिया हुआ है। आप यहाँ से रिव्यू वगैरह पढ़ सकते हो और बाय नाउ पर क्लिक कीजिए, स्किप कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। आपको यहाँ पर ऊपर आपका एड्रेस दिखाएगा। एड्रेस सही है तो रहने दीजिए, अगर चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हो एड्रेस को बआसानी। यहाँ पर आप क्वांटिटी सिलेक्ट कर लीजिए, एक दो पाँच जितना भी आपको परचेस करना है। उसके बाद आप नीचे देखिए, यहाँ पर आपको प्राइस बता देगा, फ्री डिलीवरी दे रहा है।
और उसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको डिलीवर हर यहाँ पर एक बार और क्लिक करना पड़ेगा। एड्रेस चेक करने बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ अलग अलग पेमेंट ऑप्शन देगी, credit, debit, ATM card, PhonePe, Bhim UPI, net banking, EMI, easy instalment और कैश ऑन डिलीवरी। यहाँ पर देख लेते हैं पहले क्रेडिट, डेबिट, एटीएम कार्ड पर क्लिक करके कंटिन्यू करेंगे हम। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर कंटिन्यू करता हूँ मैं। यहाँ पर आपको जो भी नंबर है, कार्ड नंबर, वो टाइप करना है और पे करना है। आपकी जो पेमेंट हो जाएगी और आपका ऑर्डर कंफर्म हो जाएगा। बैक चलते हैं, फ़ोन पे भीम यूपीआई पे चलते हैं, उस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद कंटिन्यू ऑर्डर पे क्लिक करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर आ गया है, देख सकते हो। यहाँ पर आपको आईडी डालना है, जो भी आईडी है, जैसे for example technical Badsha at the rate PhonePe, मैं ये टाइप करूँगा, मेरे फ़ोन पे पे मैसेज आएगा, जितनी भी अमाउंट है उतनी वहाँ से मैं पे करूँगा, मेरा ऑर्डर हो जाएगा कंफर्म। मैं कट करता हूँ, इसको कट कर लेते हैं। फ़ोन पे वगैरह से पेमेंट नहीं करते हैं हम, आपको सीधा बताएंगे सीओडी से यानी कैश ऑन डिलीवरी से पेमेंट आप कैसे कर सकते हो। कैश ऑन डिलीवरी आप मंगाइए, बहुत सही पड़ेगा। अगर आपके पास जैसे एक्सिस बैंक बस क्रेडिट कार्ड है, H D F C debit card, credit card पे भी कभी-कभी आपको ऑफ़र मिलता है, आपके पास अगर वो है तो आप उसका यूज़ करिए, नहीं तो फिर आप कैश ऑन डिलीवरी सीधा ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। नेट बैंकिंग से भी आप पेमेंट कर सकते हो, ईएमआई इजी इंस्टॉलमेंट पे भी आप उठा सकते हो, या फिर आपको नीचे गिफ्ट कार्ड है, अगर आपके पास गिफ्ट कार्ड है तो वो हर किसी के पास नहीं होता, उसे हम बाद में आपको बता देंगे किसी वीडियो में। कैश ऑन डिलीवरी पे हम क्लिक करते हैं और प्लेस ऑर्डर करते हैं। यहाँ पर नंबर आएगा, ओटीपी नंबर, आप कैप्चर नंबर है ये, आप इसे क्लिक कीजिए, जो भी आएगा आपका उस पर कंफर्म कीजिए। कंफर्म करने के बाद आपकी जो ऑर्डर है वो हो जाएगी कंफर्म। उसके बाद यहाँ पर आपको बता देगा और आपको मैसेज भी आ जाएगा अपने मोबाइल नंबर पर। यहाँ पर आप देख सकते हो। आप फिर से होम पर आइए। अगर आपको ऑर्डर कैंसिल करना है तो आप कैसे करेंगे, आप क्लिक कीजिए, साइड में तीन रेश दी हुई है उसके ऊपर।
यहाँ पर आपको नीचे माय ऑर्डर का ऑप्शन है, उस पर जाना है। आपके जो भी ऑर्डर किए हो उस पर जाना है। नीचे आप यहाँ देख सकते हो, अगर आपको ऑर्डर चेक भी करना है, ट्रैक करना है तो ऑर्डर पैकेज शिफ्ट कब हुआ, डिलीवर कब होगा, पूरी डिटेल आपको बताएगा और आपको मैसेज भी आएगा। अगर कैंसिल करना है तो नीचे कैंसिल का ऑप्शन दिया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पर। कैंसिल पर क्लिक करना है आपको। फिर से जाते हैं हम वही वही ऑप्शन पर, तीन डॉट देख सकते हो, उस पर क्लिक करना है। माय ऑर्डर पर जाना है आपको। माय ऑर्डर पर जाने के बाद जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पर देखते रहिए आप ऑर्डर कैंसिल कैसे करते हैं। माय ऑर्डर पर जाइए, जो भी प्रोडक्ट आप परचेज़ किए हो उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद कैंसिल का ऑप्शन दिया हुआ है, नीचे कैंसिल पर क्लिक कीजिए और आपको यहाँ रीज़न लिखना होगा आप क्यों कैंसिल कर रहे हो। फॉर एग्जांपल कुछ भी डाल दीजिए आपको जो भी, जिसे ऑर्डर बाय मिस्टेक डाल दीजिए, या फिर आपके पास पैसा नहीं जम रहा है तो आप वो लिख दीजिए, या फिर आपको नहीं मंगवाना है, उस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है तो आप वो टाइप करके सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा और आपको मैसेज भी आएगा कुछ समय बाद आपके मोबाइल नंबर पर। यह ऑर्डर बआसानी कैंसिल हो जाएगा। और यही नहीं, आपको जैसा कि मैं पेमेंट ऑप्शन वगैरह बता दिया हूँ कैसे करना है, ज़्यादा बेहतर होगा आप सीओडी यानी कैश ऑन डिलीवरी मंगाइए। अगर आपके पास, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो ऑर्डर कैंसिल हो गया, यहाँ पर बता दिया है। जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, H D F C debit card, credit card है आपके पास, स्टेट बैंक क्रेडिट कार्ड वगैरह है तो आपको ऑफ़र में मिल जाएगा, नहीं तो फिर सीओडी आपके लिए बढ़िया ऑप्शन है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही।